तो दोस्तों मार्केट में इतने सारे फ़ोन्स हैं, जब आप एक फ़ोन लेने को जाते हैं पंद्रह हज़ार रुपये की कीमत में तो आपको इतने सारे फ़ोन दिखाए जाते हैं कि आपको कन्फ्यूज़न हो जाती है कि आप इन फ़ोन्स में से कौन सा लें, कौन सा लें, एम आई का लें या फिर आप पोको का लें या फिर आप सैमसंग का लें, या फिर आप कौन से बजट में कितना अच्छा फ़ोन रहेगा कौन सी कंपनी का, चार जी बी रैम लें या छः जी बी रैम लें, या फिर आप एक अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस के लिए कौन सा कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी काफ़ी अच्छी रहेगी, सैमसंग की काफ़ी अच्छी कैमरा परफॉर्मेंस रहेगी या फिर आपकी रेडमी की या फिर रियलमी की या फिर वीवो की। बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, लेकिन अगर आपको एक फ़ोन लेना हो तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा फ़ोन लें। इन सारे क्वेश्चन में आप फंस जाते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कुछ बेहतरीन और अच्छे स्मार्टफोन जो आप लोगों को पंद्रह हज़ार रुपये की कीमत में मिल जाएंगे और आप इन फ़ोन्स को लेने के बाद यही कहेंगे कि मैंने एक अच्छा सा स्मार्टफोन लिया है। तो यहाँ पर जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ ब्रांड्स, वो सैमसंग होने वाली है, वीवो होने वाली है, रेडमी, रियलमी और पोको, ये आपकी ब्रांड होने वाली है, और मोटो। यहाँ पर अगर देखा जाए तो इन ब्रांड्स के आप लोगों को फ़ोन मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। काफ़ी अच्छे फ़ोन्स होने वाले हैं आपके इस वीडियो में, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले बात करेंगे हम यहाँ पर सैमसंग की। सैमसंग में आप लोगों को सैमसंग का गैलेक्सी एम थर्टी टू मिल जाता है और इस फ़ोन की जो प्राइस है वो भी काफ़ी अच्छी है। इस फ़ोन में आप लोगों को ऑक्टा कोर टू गिग्स का मीडियाटेक हीलियो जी एट्टी प्रोसेसर मिल जाता है, फोर जी बी रैम, चौंसठ जी बी का इंटरनल स्टोरेज, वन टेराबाइट तक एक्सपैंड कर सकते हैं। डिस्प्ले आप लोगों को सिक्स पॉइंट फोर इंचेस की अब सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। कैमरे की बात करें तो sixty four plus eight plus two plus two mega pixel का आप लोगों को क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाता है एलईडी फ्लैश लाइट के साथ, और ट्वेंटी मेगा पिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिल जाता है। यहाँ पर बैटरी की बात करें तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन और U S B type C port, साथ ही साथ गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन और फिंगरप्रिंट सेंसर। तो इस फोन में आप लोगों को मीडियाटेक की तरफ से हीलियो जी एट्टी प्रोसेसर मिलता है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त और पावरफुल एंड एफिशिएंट प्रोसेसर है। इस फोन में आप लोगों को रैम थोड़ी सी कम मिलती है। इस फोन में आप लोगों को कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिल जाती है और साथ ही साथ आप लोगों को इसमें डिज़ाइन लुक वाइज काफ़ी अच्छा ये स्मार्टफोन मिल जाता है। इस फोन की प्राइस की बात करें तो फ़ोन आप लोगों को बारह हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये की कीमत में मिल जाता है। ये फ़ोन आप लोगों का कैमरा परफॉर्मेंस के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है और इसमें आप लोगों को काफ़ी अच्छी बैटरी लाइफ भी मिल रही है। तो ये आप इस फ़ोन के साथ जा सकते हैं सैमसंग के एम थर्टी टू के साथ। यहाँ पर रियलमी की तरफ से निकल कर आता है रियलमी का नाइन फाइव जी, जो कि एक बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है और इस फ़ोन में आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। इस फ़ोन में आप लोगों को मीडियाटेक डायमेंसिटी एट हंड्रेड टेन प्रोसेसर मिलता है, जो कि एक सिक्स एन एम पर आधारित बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। फोर जी बी रैम, चौंसठ जी बी का इंटरनल स्टोरेज, वन टेराबाइट तक आप इसको एक्सपैंड कर सकते हैं। सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की I P S L C D ninety hertz के रिफ्रेश रेट के साथ मिलती है। Forty eight plus two plus two mega pixel का आप लोगों को ट्रिपल कैमरा मिलता है एलईडी फ्लैश लाइट के साथ और सिक्सटीन मेगा पिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिलता है। यहाँ पर फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, बैटरी फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन और U S B type C port मिलता है। प्राइस की बात करें तो फ़ोन आप लोगों को चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये की कीमत में मिल जाता है। अगर बात करें इस फोन की तो इसमें आपको एक अच्छा प्रोसेसर मिल रहा है सिक्स सिक्स एन एम पर आधारित, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। इसमें आप गेमिंग वगैरह डे बाय डे में यूज़ करना बहुत ही आराम तरीके से कर सकते हैं। और अगर बात करें इस फ़ोन की तो इस फ़ोन में आपको कैमरा परफॉर्मेंस भी अच्छी मिल जाती है और बैटरी लाइफ भी आप लोगों को काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो आप इस फ़ोन के साथ भी जा सकते हैं रियलमी के नाइन फाइव जी के साथ।
तो बात कर लेते हैं Xiaomi की। Xiaomi का Redmi Note 11 आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है। इस फ़ोन में आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो 4G मिलता है, लेकिन आप लोगों को इस फ़ोन में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। चलिए जानते हैं इस फ़ोन के स्पेक्स और प्राइस। अगर बात करें यहाँ पर तो आप लोगों को ऑक्टा कोर 2.4 गीग्स का स्नैपड्रैगन 680 प्रोसेसर मिलता है, फोर जी बी रैम और चौंसठ जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिलता है। डिस्प्ले की बात करें तो इस फ़ोन में आप लोगों को 6.43 इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। 50 plus eight plus two plus two mega pixel का आप लोगों को क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है एलईडी फ्लैश लाइट के साथ और 13 मेगापिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिल जाता है। बैटरी की बात करें तो इस फोन में आप लोगों को 5000 थाउजेंड एमएएच की बड़ी बैटरी, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन और USB type C port मिल जाता है। अगर इस फोन के प्राइस की बात करें तो ये आप लोगों को वैल्यू फॉर मनी मिलता है फ़ोन, और क्योंकि इसकी प्राइस जो है वो काफ़ी अच्छी है, तेरह हज़ार रुपये की कीमत में ये फ़ोन आप लोगों को मिल जाता है, जो कि तेरह हज़ार रुपये की कीमत में इसकी जो स्पेसिफिकेशन, जो परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छी आप लोगों को मिल रही है इसके प्राइस पॉइंट के हिसाब से। देखिए तो यहाँ पर आप लोगों को कैमरा परफॉर्मेंस भी अच्छा मिल जाता है, प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है और आप लोगों को एक ज़बरदस्त बैटरी लाइफ भी मिल जाती है, जहाँ पर डिस्प्ले भी आप लोगों को एमोलेड मिल रही है। तो ये वैल्यू फॉर मनी है, आप इस फ़ोन के साथ भी जा सकते हैं। तो दोस्तों अब हमारा यहाँ पर फ़ोन निकल कर आता है मोटो की तरफ से, मोटो जी फिफ्टी वन। मोटोरोला की तरफ से ये आने वाला ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़बरदस्त है। इस फ़ोन में आपको काफ़ी अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस और बहुत ही अच्छी बैटरी लाइफ मिल जाती है। साथ ही साथ इसमें आप लोगों को काफ़ी अच्छी प्राइस पॉइंट भी मिलती है। चलिए जानते हैं इस फ़ोन की स्पेक्स। अगर बात करें इस फ़ोन की तो ऑक्टा कोर टू गिग्स का आप लोगों को स्नैपड्रैगन फोर एटी प्लस प्रोसेसर मिलता है, जो कि काफ़ी दमदार प्रोसेसर है। फोर जी बी रैम और चौंसठ जी बी का इंटरनल स्टोरेज आप लोगों को मिल जाता है, जिसको आप पाँच सौ बारह जी बी तक एक्सपैंड कर सकते हैं। सिक्स पॉइंट एट इंचेस की आप लोगों को full H D one twenty hertz के रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले मिलती है। Fifty plus eight plus two plus two mega pixel का आप लोगों को ट्रिपल कैमरा देखने को मिल जाता है एलईडी फ्लैश लाइट के साथ, और थर्टीन मेगा पिक्सल का फ्रंट में कैमरा मिलता है। फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी, रैपिड चार्जिंग का ऑप्शन और U S B type C port आपको इस फोन में मिल जाता है। तो देखा जाए तो ये फ़ोन आप लोगों को पंद्रह हज़ार रुपये की कीमत में मिलता है, जिसमें आपको अच्छी डिस्प्ले, ज़बरदस्त कैमरा परफॉर्मेंस और एक अच्छी बैटरी लाइफ मिल रही है। और इसका जो प्रोसेसर है वो भी काफ़ी अच्छा है। ये फ़ोन का जो प्रोसेसर है वो आप लोगों को सुनने में तो काफ़ी ऐसा लगेगा कि थोड़ा सा आउटडेटेड, लेकिन काफ़ी अच्छा और ज़बरदस्त प्रोसेसर है आप लोगों का ये फ़ोन में। दोस्तों लास्ट के फ़ोन हमारे दो काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन हैं। इसमें आपको कैमरा परफॉर्मेंस और आप लोगों को बैटरी लाइफ, डिस्प्ले, प्रोसेसर काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं। वीवो की तरफ से आने वाला टी वन बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है, आप इस फ़ोन के साथ डेफिनेटली जा सकते हैं। अगर बात करें इस फ़ोन की तो इस फ़ोन में आप लोगों को काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। अगर बात करें इस फ़ोन की तो आप लोगों को ऑक्टा कोर टू पॉइंट टू का स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव प्रोसेसर मिलता है, जो कि एक ज़बरदस्त प्रोसेसर है। फोर जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी का internal storage, six point five eight inches की full H D one twenty hertz के रिफ्रेश रेट वाली display, fifty plus two plus two mega pixel का आप लोगों को triple camera LED flash light के साथ और सिक्सटीन मेगा पिक्सल का फ्रंट में कैमरा, फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन और U S B type C port आपको इस फोन में मिल जाता है। अगर बात करें इस फोन के प्राइस की तो ये फोन आप लोगों को पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये की कीमत में मिलता है, यानी कि सोलह हज़ार रुपये की कीमत में मिलता है। लेकिन इसके प्राइस पॉइंट पे मत जाइए, इसकी जो परफॉर्मेंस है, जो इसकी कैपेबिलिटीज़ हैं, वो बहुत ही ज़्यादा है। अगर देखा जाए तो इस फ़ोन में आप लोगों को काफ़ी अच्छा प्रोसेसर और काफ़ी अच्छी बैटरी लाइफ और ज़बरदस्त आप लोगों को कैमरा परफॉर्मेंस मिल जाती है, तो आप इस फ़ोन के साथ भी जा सकते हैं। यहाँ पर हमारा पहले नंबर पर जो फ़ोन निकल कर आता है वो है पोको की तरफ से एम फोर प्रो। बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है, बहुत ही पावरफुल, बहुत ही एफिशिएंट, बहुत ही देखने में लुक वाइज अच्छा फ़ोन निकल कर आता है। तो परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को ऑक्टा कोर 2.4 गिग्स का मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 प्रोसेसर मिलता है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त प्रोसेसर है, सिक्स एन एम पर आधारित। और यहाँ पर आप लोगों को फोर जी बी रैम, चौंसठ जी बी का इंटरनल स्टोरेज, सिक्स पॉइंट सिक्स इंचज़ की full H D display, ninety hertz का रिफ्रेश रेट। कैमरे की बात करें तो फिफ्टी प्लस एट मेगा पिक्सल का डुअल कैमरा मिल जाता है एलईडी फ्लैश लाइट के साथ, और सिक्सटीन मेगा पिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिलता है। बैटरी की बात करें तो फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन और U S B type C port आप लोगों को इस फोन में देखने को मिल जाता है। काफ़ी ज़बरदस्त फ़ोन निकल कर आता है, काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। और अगर बात करें इस फ़ोन के प्राइस की तो ये फ़ोन आप लोगों को चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की कीमत में मिल जाता है, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये की कीमत में आप इस फ़ोन को बाय कर सकते हैं। देखा जाए तो ये मैंने आप लोगों को जितने भी फ़ोन बताएं काफ़ी अच्छे और दमदार फ़ोन निकल कर आते हैं। इन फ़ोन्स में से आप कोई सा भी फ़ोन ले सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे स्मार्टफोन है, इनमें आप लोगों को अच्छी स्पेसिफिकेशन, अच्छी परफॉर्मेंस और अच्छी बैटरी लाइफ वगैरह भी सारी चीज़ें मिल जाती हैं। प्रोसेसर वगैरह भी दमदार मिलते हैं, जिसमें आप गेमिंग वगैरह भी सारी चीज़ें आराम से कर पाते हैं। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye, take care and.